दोस्तों idfc first bank की बात करें, स्टॉक के अंदर आज काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिल रही है। अब आप देख सकते हो कि जो गिरावट कल हुई थी उसकी भरपाई होती हुई दिखाई दे रही है और आने वाले समय क्या संभावना पॉजिटिव बन रही है प्राइवेट सेक्टर के बैंकों के लिए, उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ अगर हम bandhan bank की बात करें, स्टॉक ने ज़बरदस्त तेजी आज बताई है। क्या आने वाले समय में bandhan bank भी शानदार प्रदर्शन कर सकता है? क्योंकि हम देख सकते हैं कि भले ही मार्च का रिजल्ट कमजोर हो, लेकिन ओवरऑल ईयर ऑन बेसिस पर रिजल्ट बेहतर हो रहे हैं। और ये ये जो अपडेट जो लेकर के आ रही है, इशारा करिए कि प्राइवेट सेक्टर बैंकों में एक प्रचुर संभावना दिख रही है। नई सरकार के गठन के बाद भी प्राइवेट सेक्टर के बैंक काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। पिछले दिनों पीएसयू बैंक बहुत ज़्यादा दौड़ चुके, प्राइवेट सेक्टर की बैंकों ने कोई खास दौड़ नहीं लगाई। bandhan bank देखे तो इस समय अंडर वैल्यू है और idfc first bank में भी कोई खास तेजी नहीं बनी। तो क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले निफ्टी बैंक की बात कर ले तो आज 49,054 के स्तर पे क्लोजिंग थी। 2126 पॉइंट की बम्पर तेजी देखने को मिली, यानी 4.53% दौड़ा निफ्टी बैंक। तो जो गिरावट कल हुई थी उसकी काफ़ी भरपाई आज हो चुकी है और निफ्टी प्राइवेट बैंक ने उससे भी बड़ी दौड़ लगाई है। 24,462 के स्तर पे 1193 पॉइंट की ज़बरदस्त तेजी, यानी 5.13% दौड़ा निफ्टी प्राइवेट बैंक। अब गौर करने वाली बात यह है कि कल प्राइवेट बैंक इतना नहीं गिरा जितना पीएसयू बैंक गिरा, लेकिन आज जब रिकवरी हुई तो पीएसयू बैंक के मुकाबले प्राइवेट बैंक में ज़्यादा हुई है, यानी प्राइवेट बैंक इस लेवल पे काफ़ी शानदार कर रहे हैं। आने वाले इसमें बेहतर उम्मीद यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब आप देख सकते हो कि एफ I D I के जो आज की आंकड़े भी हमारे सामने आ चुके हैं। आज भी एफ I ने बाजार में बिकवाली की है, जबकि बाजार में शानदार तेजी थी। तो देख सकते हो कि आज डी I ने 28,615 करोड़ का फ्रेश इन्वेस्टमेंट किया, सामने 24,060 करोड़ की उन्होंने बिकवाली की है। तो उनकी जो खरीदारी का आंकड़ा है वो 4,555 करोड़ पॉजिटिव है, यानी साढ़े चार हज़ार करोड़ के आसपास की खरीदारी की है डी I ने, लेकिन सामने एफ I की बिकवाली हुई है। तो आज 21,012 करोड़ की उन्होंने नई खरीदारी की है, लेकिन सामने 26,668 करोड़ की उन्होंने बिकवाली कर दी है। तो आज एफ I ने 5,656 करोड़ की बिकवाली की है। ज़बरदस्त बाजार में तेजी थी, उसके बावजूद भी एफ I बाजार में बिकवाल थे और कल भी उन्होंने भारी बिकवाली की थी। तो कुल मिला के देख सकते हो एफ I बाजार में अभी भी वेट एंड वॉच कर रहे हैं। अब आप देख सकते हो कि आज चाहे आर बी एल हो, इंडसइंड बैंक हो, bandhan bank हो, सबने ज़बरदस्त तेजी बताई, करीब 7% के आसपास की तेजी बताई है। तो ये आप देख सकते हो कि आज प्राइवेट सेक्टर के नाम पे रहा पूरा का पूरा बाजार काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया है और ये देख सकते हो कि 6 से 7% के ऊपर की तेज़ी देखने को मिली है। अब फेडरल बैंक हो, IDFC first bank, Kotak Mahindra bank हो, एचडीएफसी बैंक, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया सभी बैंकों ने। अब यहाँ पे देखो कि इस समय जो आउटलुक प्राइवेट सेक्टर का बहुत ज़्यादा पॉजिटिव दिख रहा है। इस समय जो गवर्नमेंट की तरफ से जो सेंटीमेंट दिखाई दे रहे, जो सरकार की आने वाले समय जो योजना दिख रही है, उसका सीधा फायदा बैंकिंग सेक्टर को होगा। पब्लिक सेक्टर की जो बैंक है उसके मुकाबले प्राइवेट सेक्टर की बैंक अट्रैक्टिव लग रही है। तो जो एनालिस्ट है उनके हिसाब से देखें तो री रेटिंग इस समय पब्लिक सेक्टर की बैंकों की दिखाई दे रही है। और देख सकते हो कि जो वैल्यूएशन के हिसाब से देखें तो पीएसयू बैंक थोड़े से महंगे दिखाई दे रहे हैं और सामने जो देखें तो प्राइवेट सेक्टर की बैंक अट्रैक्टिव लग रही है। तो यहाँ पे जो बड़ी अपडेट है कि outlook for private bank has become attractive after the formation of coalition government. तो जो कोलिशन गवर्नमेंट बनने की वजह से जो सरकार आने वाले समय जो पीएसयू बैंक थे उनको प्राइवेट सेक्टर में तब्दील कर सकती थी, ऐसी संभावना अभी कम दिख रही है। यानी ऐसे कुछ फैसले नहीं होंगे, यानी जो पीएसयू बैंक है वो आने वाले समय प्राइवेट प्लेयर बनते हुए दिखाई नहीं देगी। ऐसे में जो कंपटीशन है उतनी बढ़ते हुए नहीं दिखाई देगी। तो कुल मिला के देखें तो प्राइवेट सेक्टर की जो संभावना थी कि और प्राइवेट प्लेयर आ जाएंगे, वैसी अब फिलहाल संभावना दिख रही है। और जो पीएसयू बैंक है वो पीएसयू ही रहेंगे। और अब देखें तो जो वैल्यूएशन के हिसाब से भी देखें तो पीएसयू बैंक काफ़ी दौड़े पिछले दिनों, साल भर में उन्होंने ज़बरदस्त रिटर्न दिया, तो अब वो थोड़े महंगे दिख रहे वैल्यूएशन के हिसाब से, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के बैंकों ने कोई खास प्रदर्शन नहीं किया और इसीलिए आने वाले समय ये काफ़ी अच्छा दौड़ते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो अभी जैसे कि इस बार मानसून नॉर्मल रहने की पूरी संभावना है और सरकार का फोकस इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर और साथ में जो रूरल एरिया के डेवलपमेंट के ऊपर फोकस रहेगा, ऐसे में प्राइवेट सेक्टर का रोल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। प्रभुदास लीलाधर का कहना है कि ऐसे में आने वाले समय प्राइवेट सेक्टर के जो बैंक है वो अच्छा कर सकते हैं। सरकार की जो योजना है वो गरीब लोगों के लिए हो सकती है, मिडिल क्लास के लिए हो सकती है, तो उसको जो सीधा अगर आप देखें तो बेनिफिट जो मिलेगा किसी भी को वो बैंकों के थ्रू ही मिलेगा और बैंकों के लिए इस बार अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है इस कोलिशन गवर्नमेंट में। तो प्रभुदास लीलाधर का भी कहना है और दूसरे मार्केट एक्सपर्ट का भी कहना है कि इस समय प्राइवेट जो सेक्टर की बैंक है वो काफ़ी अच्छा करते हुए आगे दिखाई दे सकते हैं। ऐसे में निवेश का ये सही जरिया बन रहा है, तो दाव लगाया जा सकता है। अब idfc first bank की आप बात कर ले आज की, तो 77.10 पर क्लोजिंग की 6.27% की शानदार तेजी देखने को मिली। वैसे इंट्राडे में 78 तक चला गया था, तो काफ़ी ज़बरदस्त लो 71 का और हाई 78 का बेहतर प्रदर्शन किया, लेकिन अभी भी अपनी ऊपर की प्राइस से काफ़ी नीचे है, यानी स्टॉक लगभग 90 को क्रॉस किया था, अभी इस समय उससे नीचे है, तो कह सकते हैं कि ये स्टॉक में दाव लगाने का मौका है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आई idfc first bank की तरफ से, यहाँ पे पेपर के अंदर जो जानकारी दी गई, न्यूज़पेपर में उन्होंने जो जानकारी शेयर किया अपने शेयर होल्डर के लिए, यहाँ पे शेयर होल्डरिंग लाइन खुलने की उन्होंने यहाँ पे अनाउंसमेंट की है। और आप देख सकते हो कि जो शेयर होल्डर है वो यहाँ पे वोटिंग राइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी अलॉट इक्विटी करना चाहते हैं प्रेफरेंशियल बेसिस के ऊपर, और इसके लिए देखें तो कंपनी ने कट ऑफ डेट जो रखी है वो 24 मई 2024 है। उसके पहले जो भी शेयर होल्डर होंगे वो इस वोटिंग राइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम इसकी देखें जो वोटिंग राइट जो वो 31 मई 2024 9 बजे सुबह खुल चुकी है, और जो वोटिंग लाइन बंद होगी तो वो शनिवार देखो 29 जून 2024 को होगी शाम को 5 बजे। तो तब तक आप इस वोटिंग लाइन का जो भी है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
और आप भी अगर शेयर होल्डर तो इस शेयर होल्डर के माध्यम से आप अपना अधिकार का इस्तेमाल करके इसके असर आप उनके फेवर में या फिर उसके खिलाफ वोट कर सकते हैं। और जो भी रिजल्ट होगा वो देखते हो कि 2 जुलाई 2024 को डिक्लेयर किया जाएगा। तो ये डेट हमारे सामने आ चुकी है। अगर आप भी idfc first bank के शेयर होल्डर तो आपको इस वोटिंग राइट का इस्तेमाल करना चाहिए। अब कंपनी के अगर रिजल्ट की बात करें तो हर साल रिजल्ट बेहतर ही हो रहा है। 2021 में जहाँ पे 18.18 करोड़ रुपीज़ का, थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का टोटल रिवेन्यू था और point four eight thousand crore rupees का प्रॉफिट था, जो 2024 तक बढ़ते हुए thirty six point two six thousand crore rupees revenue पहुँच गया है और profit two point nine four thousand crore तक पहुंच गया है। यानी लगातार हर साल प्रॉफिट रेवेन्यू बढ़ रहा है और ऐसे में हम कह सकते हैं कि idfc first bank आने वाले समय कमाल कर सकता है और कंपनी मर्जर की प्रक्रिया में आगे बढ़ रही है, आने वाले समय बेहतर परिणाम की उम्मीद होगी। अब bandhan bank की बात करें तो आज स्टॉक ने कमाल किया, 190 पर क्लोजिंग थी, 7.31% की ज़बरदस्त तेजी देखने को मिली। इंट्राडे का लो 176 का है, उस हिसाब से देखें तो उसने ज़बरदस्त दौड़ लगाई है और क्लोजिंग ऊपर की तरफ रही है। अब आप देख सकते हो कि स्टॉक ने बेहतर प्रदर्शन किया है। 4 तारीख को जब बाजार ज़बरदस्त क्रैश कर गया, इसका जो लो बना वो देखिए 177 के आसपास था और वहाँ से स्टॉक 190 पे पहुँच चुका है। और सबसे जो बड़ी बात है कि यहाँ पे जो स्टॉक ने 3 तारीख के आसपास की जो प्राइस थी उसके आसपास पहुँच चुका है, यानी 196 की हाई बनाई थी 3 तारीख को और उसके बाद में देख सकते हो कि 4 तारीख को ये गिरावट हुई। तो एग्जिट पोल के नतीजों के आधार पर स्टॉक 196 तक पहुंचा। अब ये स्टॉक फिर से 190 तक आ गया है, तो बिल्कुल नई दौड़ के लिए तैयार है। वैसे अगर आप देखें तो 10 दिन पहले अगर आप इसकी प्राइस अगर आप देखें तो वो 185 के आसपास है, उस हिसाब से बेहतर प्रदर्शन किया है स्टॉक ने और कमाल कर सकता है। रिजल्ट इसके बहुत ही बेहतर है। इस बार मार्च भले कमज़ोर हो, लेकिन ओवरऑल अगर ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा है। 2021 में इनका रेवेन्यू 14.55 थाउजेंड करोड़ के आसपास था और प्रॉफिट हुआ था 2.21 थाउजेंड करोड़ का, जो लगातार बढ़ते हुए 2024 में रेवेन्यू 21.03 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया और प्रॉफिट इनका 2.23 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया। तो काफ़ी शानदार है। वैसे 2022 में कंपनी का प्रॉफिट जरूर गिरा था, लेकिन ओवरऑल प्रदर्शन अच्छा है। ऐसे में bandhan bank में निवेश किया जा सकता है। ये प्राइवेट सेक्टर की सारी बैंक है जो अभी अंडर वैल्यू है, आने वाले समय बेहतर उम्मीद के हिसाब से रिटर्न दे सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.